नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट corruption 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे राज्य suchna aayog भी किन चार बिंदुओं पर सूचना नहीं देनी चाहती है और समय सीमा पर समाप्त होने के बाद भी अब तक कोई सूचना नहीं दी गई है। चलिए आप लोग इस वीडियो को लगातार ज़रूर देखेंगे, जिससे हम भारतीय को भी राज्य suchna aayog में भी rti लगाकर उससे जानकारी प्राप्त कर उसके खिलाफ भी शिकायत बात दायर कर सकते हैं। चलिए, जो इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर लें, जिससे इस तरह के हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे तथा आप भ्रष्टाचार के खिलाफ rti एक्ट का प्रयोग कर सकते हैं। एक लाइक अवश्य कर देंगे तथा इसे अधिक से अधिक शेयर करेंगे, जिससे हर भारतीय राज्य suchna aayog में भी rti लगाकर उनसे संबंधित सूचना प्राप्त कर जानकारी लेकर अपने अधिकार की रक्षा कर सकते हैं। चलिए देखें, यह मैंने राज्य suchna aayog बिहार पटना में यह अपनी माँ के नाम से rti लगवाया है, <clears throat> जिस चार बिंदुओं पर मैंने 22 सितंबर 2022 को suchna aayog में ही हाथों हाथ यह आवेदन जमा करवाया था, उसका रिसीविंग है, मोहर हस्ताक्षर सहित है। आप लोग देखें मैं किस चार बिंदुओं पर सूचना मांगना, मांगा था, लेकिन suchna aayog भी 30 दिनों के अंदर कोई सूचना न दी है। पहला मैंने मांगा था suchna aayog द्वारा rti एक्ट 2005 के तहत द्वितीय अपील एवं शिकायतवादों का डिसीजन जिस प्रक्रिया द्वारा किया जाता है उसका प्रमाणित प्रति उपलब्ध कराएं। दूसरा, धारा 18 के तहत दायर शिकायतवाद में शिकायतकर्ता से पीआईओ का नाम एवं वर्तमान पता जिस नियमों एवं आदेशों के तहत पूछा जाता है उसकी प्रमाणित प्रति दी जाए। तीसरा, क्या suchna aayog को धारा 18(1 के तहत दायर शिकायतवाद में पीआईओ का नाम व वर्तमान पता संबंधित विभाग से जानने या पूछने का अधिकार नहीं है? किसी भी कार्यालय या विभाग के कार्यालयों में न तो लोक सूचना पदाधिकारी का नाम दर्शाया जाता है, न ही लोक सूचना पदाधिकारी अपने प्रतिवेदन में अपना नाम लिखते हैं, तो शिकायतकर्ता इस संबंध में कैसे जानकारी प्राप्त कर सकता है? इस संबंध में पूरी जानकारी दें। चौथा, आयोग में दायर द्वितीय अपील या शिकायतवाद के निष्पादन में rti एक्ट 2005 के तहत अधिकतम कितने दिनों में निष्पादित करने का प्रावधान है, इसकी भी प्रमाणित प्रति दी जाए। इस प्रकार मैंने बिहार राज्य suchna aayog में हाथों हाथ यह सूचना मांगने हेतु आवेदन रिसीव करवाया था, लेकिन आज बाईस नौ हो नौ दो हज़ार बीस बाईस को ही करवाया था, आज बारह ग्यारह दो हज़ार बाईस हो गया, लगभग पचास दिन हो पूरे हो गए, लेकिन अब तक इस संबंध में कोई सूचना suchna aayog भी नहीं दे रहा है। ऐसा लग रहा है कि suchna aayog में भी अब भ्रष्टाचार व्याप्त हो रहा है, जिससे आवेदक को भी अनेक परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है और suchna aayog भी suchna ka adhikar adhiniyam 2005 का पालन ठीक से नहीं कर पा रहा है। इससे साबित होता है कि suchna aayog भी मनमानी कर आवेदक को ही गुमराह कर परेशान करते हैं, जिससे पीआईओ का मनोबल और प्रथम अपीलीय पदाधिकारी का भी मनोबल बढ़ता जाता है, जिसके कारण भ्रष्टाचार भारत में अधिक से अधिक फैलता जा रहा है। इसलिए हम आम जनता को भी suchna aayog में हो रही गड़बड़ी के खिलाफ हाई कोर्ट अवश्य जाएं, जिससे कि suchna aayog में भी suchna ka adhikar adhiniyam के तहत ठीक से पीआईओ पर कार्रवाई हो सके तथा आवेदक को कोई परेशानी का सामना न करना पड़े। जय हिंद।